Hello friends, welcome to Mera Study Time. आज हम state board English medium entire Hindi paper के टाइम मैनेजमेंट को देखेंगे। एंटायर हिंदी पेपर 80 मार्क्स का होता है, जिसे कंप्लीट करने के लिए आपको थ्री आवर्स का टाइम दिया जाता है। गलत टाइम मैनेजमेंट के कारण अक्सर स्टूडेंट्स का 26 मार्क्स का writing skills इनकम्प्लीट रह जाता है या फिर नीट हैंडराइटिंग में वो writing skills नहीं लिख पाते। तो आइए देखते हैं किस क्वेश्चन को कितना टाइम देना चाहिए। विभाग एक गद्य प्रश्न है। क्वेश्चन वन अ एट मार्क्स के लिए और क्वेश्चन वन आ एट मार्क्स के लिए पूछा जाता है। दोनों टेक्सुअल पैसेजेस है। Question one E non textual passage four marks के लिए पूछा जाता है। अगर आपने टेक्स्ट बुक के सारे लेसन्स अच्छे से रीड किए हैं तो टेक्सुअल पैसेज के एक्टिविटी बेस्ड और स्वमत क्वेश्चंस आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं और वो टाइम आप नॉन टेक्सुअल पैसेज के स्वमत को दे सकते हैं। विभाग एक गद्य प्रश्न है, जिसे आपको 35 मिनट्स देना है। विभाग दो पद्य प्रश्न है, जिसके क्वेश्चन टू अ और क्वेश्चन टू आ में टेक्सुअल पोएम्स पूछे जाते हैं। इसमें भावार्थ का क्वेश्चन भी पूछा जाता है। इसे आपको 20 मिनट्स देना है, मतलब बाय 11:55 आपको विभाग एक और विभाग दो कंप्लीट करना है। विभाग तीन है पूरक पठन, जो एट मार्क्स के लिए पूछा जाता है। आपके टेक्स्ट बुक में पूरक पठन के सिक्स चैप्टर्स हैं, जिसमें से फोर पैसेज है और दो पोएम्स हैं। इसे आपको अच्छी तरह प्रिपेयर करना है। क्वेश्चन थ्री अ में एक टेक्सुअल पैसेज फोर मार्क्स के लिए पूछा जाता है और क्वेश्चन थ्री आ में एक टेक्सुअल पोएम फोर मार्क्स के लिए पूछा जाता है। इसे आपको ट्वेंटी मिनट्स देना है। विभाग चार है व्याकरण, जो फोर्टीन मार्क्स के लिए पूछा जाता है। मेक श्योर आपके सारे Grammar कंसेप्ट्स क्लियर हैं। जितने हो सके उतने Grammar क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। ये एक स्कोरिंग सेक्शन है, आपको इसमें 14 आउट ऑफ 14 स्कोर करना है। विभाग एक, दो, तीन और चार बाय 12:35 आपको कंप्लीट करना है।
विभाग पाँच है उपयोजित लेखन, writing skills, जो 26 मार्क्स का है और इसे आपको मैक्सिमम 70 मिनट्स देना है। क्वेश्चन फाइव अ एक पत्र लेखन और क्वेश्चन फाइव अ टू गद्य प्रश्न है। ये दोनों आपको 20 मिनट्स में कंप्लीट करना है। फिर क्वेश्चन फाइव आ एक वृत्तांत या कथा लेखन में से कोई एक अटेम्प्ट करना है, इसे आपको 15 मिनट्स देना है। क्वेश्चन फाइव आ टू विज्ञापन प्रश्न है, इसे आपको 15 मिनट्स देना है। क्वेश्चन फाइव ई निबंध लेखन सेवन मार्क्स के लिए पूछा जाता है, इसीलिए इसे सबसे ज़्यादा 20 मिनट्स देना है। सो बाय 1:45 पीएम आपका पूरा पेपर कंप्लीट हो जाना चाहिए। टू आवर्स 45 मिनट्स में आपको पेपर कंप्लीट करना है और रिमेनिंग 15 मिनट्स में आपको पेपर अच्छी तरह से चेक करना है। आपने सारे क्वेश्चन नंबर्स ठीक से लिखे हैं या नहीं वो चेक। फिर व्याकरण के सारे आंसर्स रीचेक कीजिए और writing skills को एक बार रीड कर लीजिए। तो ये था complete time management for entire Hindi paper. Wish you all the best. Thank you.